शासन द्वारा जनपद प्रयागराज को इक्कीस एम्बुलेंस उपलब्ध कराई गई है, जिसका सांसद फूलपुर केसरी देवी पटेल ने शनिवार को शहीद चंद्रशेखर आजाद पार्क के गेट तीन से सभी एम्बुलेंस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। सांसद ने शासन की नीतियों के संदर्भ में चर्चा की तथा एम्बुलेंस प्राप्त होने से विश्वास व्यक्त किया कि जन जन तक स्वास्थ्य सेवाएं और आसानी से पहुंचेगी। इनमें एक ambulance A L S advance life support तथा बीस एक सौ दो एम्बुलेंस हैं। एक सौ दो एम्बुलेंस द्वारा गर्भवती माताओं तथा दो वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क सेवाएं प्रदान की जाती हैं। एक सौ दो एम्बुलेंस घर से अस्पताल तक लाने एवं वापस छोड़ने का कार्य करती है। अब जनपद में कुल इक्यावन एम्बुलेंस हैं। इस अवसर पर मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर आशु पांडे ने एम्बुलेंस की उपयोगिता के बारे में बताते हुए विश्वास दिलाया कि प्रयागराज की स्वास्थ्य सेवाएं और अच्छी की जाएंगी।
देखिए, मातृ और शिशु स्वास्थ्य उत्तम तरीके से मेंटेन रहे, ये सरकार की प्रतिबद्धता है। और इसी क्रम में जो हमारी एक सौ दो सर्विसेज हैं, जिनसे जितने भी गर्भवती महिलाएं हैं उनको घर से अस्पताल तक ले आना और ड्रॉप बैक करना, ये सुविधा, या प्रसव के लिए उन्हें सुरक्षित प्रसव के लिए हमारे इंस्टीट्यूशंस पर ले आना और फिर ड्रॉप बैक कराना, प्रसव से संबंधित किसी भी समस्या से रिलेटेड कोई भी अगर मेडिकल ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है तो वो भी निःशुल्क पैंतालीस दिनों तक उस महिला को उपलब्ध कराना। जो बच्चे का जन्म होता है उसको दो साल तक के लिए किसी भी तरह की अगर कोई मेडिकल सहायता की ज़रूरत है तो दो साल तक के लिए उस बच्चे के लिए ये निःशुल्क पिकअप और ड्रॉप की सुविधा, और अगर संदर्भन की ज़रूरत है बच्चे को लोअर सेंटर से हायर सेंटर पर, तो उसके लिए भी ये एक सौ दो एम्बुलेंसेज निःशुल्क उपलब्ध रहेंगी। हमारे यहाँ जो एम्बुलेंसेज एक सौ दो का बेड़ा था वो काफ़ी पुराना हो रहा था, तो उत्तर प्रदेश सरकार ने बहुत ही समयबद्ध तरीके से इन एम्बुलेंसेज को हमारे यहाँ उपलब्ध कराया है, जो अब सेवारत रहेंगी पूरे हमारे जनपद में।
इस अवसर पर अपर मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर तरुण पाठक एवं doctor A K Tiwari, deputy C M O doctor R C Pandey, doctor R K Srivastava, doctor Anshu Vaishya तथा स्वास्थ्य विभाग के अन्य अधिकारी कर्मचारी उपस्थित रहे। कार्यक्रम का संचालन डॉक्टर संजय बरनवाल ने किया।